Hello everyone, welcome to our YouTube channel. इस वीडियो में हम Nonverbal Reasoning के एक टॉपिक classification के क्वेश्चन करेंगे। ये पार्ट सेकंड है। इस पार्ट में हम टेन क्वेश्चन करेंगे, टेन टू ट्वेंटी, ठीक है ना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन है। देखिए एक से दस क्वेश्चन हम फर्स्ट पार्ट में कर चुके हैं, तो ग्यारह से शुरू करेंगे। ग्यारहवें क्वेश्चन है, क्वेश्चन classification टेस्ट में क्या होता है, दिए गए जो, जो फिगर है उनमें से कोई एक फिगर क्या होता है सबसे अलग होता है, तो हमें उसको अलग करना होता है, ठीक है। तो ए ऑप्शन में देखिए ये एक फिगर है, राइट। फिर जैसे ही मैं ए से बी में आता हूँ तो क्या हुआ, फर्स्ट यानी ए ऑप्शन में जो फिगर था उसको 90 डिग्री रोटेट किया गया है, ठीक है, है तो एज it is है। बी से सी में आता हूँ फिर से 90 डिग्री रोटेट कर दिया, और 90 डिग्री रोटेट कैसे किया, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। लेकिन डी में ऐसा नहीं है, ठीक है। डी में अगर मैं सी फिगर को 90 डिग्री रोटेट करता हूँ तो ये जो लाइन है, ये वाली लाइन, ये पीछे आनी चाहिए थी यहाँ पे, लेकिन ये तो आगे है। तो ऑप्शन जो डी है वो सही आंसर है, क्योंकि बाकी के तीन ऑप्शन से ये अलग है। बारहवां क्वेश्चन है, देखिए ए ऑप्शन से मैं शुरू करता हूँ। ये जो सी शेप है इसका ओपन फेस कहाँ पे है, ऊपर की ओर। बाकी के मैं डायरेक्शनल देख देता हूँ। मैंने जो ए फिगर में चार डायरेक्शन दिखाई है, ठीक है, आप देख पा रहे होंगे, ठीक है, चार डायरेक्शन है। अब मैं बी ऑप्शन पे आता हूँ। ओपन फेस की तरफ मैंने एरो बनाया है, ठीक है। और अब मैं बात करता हूँ, कोई और कलर ले लेता हूँ, राइट, ठीक है। जो A B C D E ये पांच ऑप्शन हैं। आप मैं बी से स्टार्ट करता हूँ, ए को छोड़ देता हूँ क्योंकि ए तो आंसर ही है। बी ऑप्शन में देखिए, बी ऑप्शन में जो चार एरो मैंने ड्रॉ किए हैं चारों अलग डायरेक्शन को शो करते हैं। चार डायरेक्शन है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, चारों डायरेक्शन हो गई, ठीक है। सी में भी जो चार एरो हैं अलग अलग डायरेक्शन, चारों डायरेक्शन को शो करते हैं। डी में भी और ई में भी। दिक्कत कहाँ पे है, दिक्कत है ए में। ये जो दो एरो हैं यानी दो सी हैं, ये ईस्ट की ओर यानी पूर्व की ओर ये डायरेक्शन किए हुए हैं। ऊपर का एरो उत्तर की ओर, नीचे का दक्षिण की ओर, ठीक है ना। वेस्ट की तरफ कोई एरो नहीं है, तो यहाँ पे डायरेक्शन कितनी हुई, तीन। तो ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है।
तेरहवां क्वेश्चन करते हैं। ए ऑप्शन में देखिए जो फिगर बाहर है, जो शेप बाहर है वही अंदर है। बी में देखिए जो सर्कल बाहर है वही अंदर है। सी में देखिए जो बाहर शेप है वही अंदर है, लेकिन डी में ऐसा नहीं है, बाहर ट्रायंगल है अंदर सर्कल है, तो ऑप्शन जो डी है वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ए ऑप्शन में देखिए ये जो दो एरो हैं इनके बीच का कोण कितना है, नब्बे डिग्री। बी में देखिए कोण कितना है, नब्बे डिग्री। सी में देखिए कोण कितना है, नब्बे डिग्री। लेकिन डी ऑप्शन में ऐसा नहीं है। डी ऑप्शन में देखिए ये कोण नब्बे डिग्री से ज़्यादा है, तो ऑप्शन जो डी है वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑप्शन ए से शुरू करते हैं। ऊपर क्या दिया हुआ है, एक नंबर, नीचे क्या दिया हुआ है, एक अल्फ़ाबेट। तो नीचे अल्फ़ाबेट कौन सा है, पी। पी का जो अल्फ़ाबेट नंबर होता है वो कितना होता है, सोलह, बट दिया हुआ कितना है, अठारह, तो ये गलत दिया हुआ है। बी ऑप्शन, बी ऑप्शन पे आता हूँ, नीचे है डी, डी का अल्फ़ाबेट नंबर होता है चार, तो चार दिया हुआ है, ये ठीक है। सी में जी का अल्फ़ाबेट नंबर सात होता है, सात ही दिया हुआ है, ये भी ठीक है। एच का अल्फ़ाबेट नंबर आठ होता है, ये भी सही है। तो इसका मतलब जो पहला ऑप्शन था ए ऑप्शन, जिसमें पी का जो अल्फ़ाबेट अठारह दिया गया है अल्फ़ाबेट नंबर, वो एक्चुअल में सोलह होता है, तो यही हमारा आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए ऑप्शन में ए दिया गया है, बी में सी दिया गया है, सी में डी, ठीक है, और डी में अल्फ़ा। देखिए ए सी डी ए क्या है, हमारे अल्फ़ाबेट हैं, ठीक है। अल्फ़ाबेट कितने होते हैं, ट्वेंटी सिक्स, तो ए सी डी उनमें है। अल्फ़ा जो है डी ऑप्शन में, ये अल्फ़ाबेट नहीं है, तो यही हमारा सही आंसर है। ये बाकी के तीन ऑप्शन से अलग है। सत्रहवां क्वेश्चन करते हैं। ए ऑप्शन में देखिए तीन ये सर्कल हैं जो एक दूसरे पे हैं, ठीक है, उन तीन सर्कल बी में है, तीन सी में है, लेकिन डी में दो है, ठीक है, तो यही हमारा आंसर है। अठारहवां क्वेश्चन है, ए ऑप्शन में देखिए लेफ्ट हैंड साइड में के है तो उसकी mirror image right hand side में है। ये बीच में जो लाइन लगाई है ये क्या है, मिरर यानी दर्पण। बी में देखिए एल का mirror image right hand side में है, वाई का मिरर इमेज दिया गया है, लेकिन पी देखिए डी ऑप्शन में देखिए पी का मिरर इमेज क्या है, उल्टा पी नहीं होता, तो डी ऑप्शन हमारा सही आंसर है। ये बाकी के तीन ऑप्शन से अलग है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए ऑप्शन में देखिए बाहर एक ट्रायंगल है और अंदर क्या है, एक उल्टी ट्रायंगल। बी में देखिए बाहर एक स्क्वायर है, अंदर एक स्क्वायर है, ठीक है। सी में देखिए बाहर एक पेंटागन है, अंदर एक सर्कल है। डी में देखिए बाहर एक सर्कल है, अंदर एक सर्कल है। ई में बाहर एक रेक्टेंगल है, अंदर भी एक रेक्टेंगल है। देखिए ए बी डी और ई में क्या है, जो शेप बाहर बनी हुई है वही अंदर है, लेकिन सी में ऐसा नहीं है, सी ऑप्शन में ऐसा नहीं है, बाहर पेंटागन था तो अंदर सर्कल है, तो option C is the right answer. Next question करते हैं। ए ऑप्शन में देखिए ये एक लाइन है, ठीक है, एक डॉट एक साइड में है तो दूसरी डॉट ऑपोजिट साइड में है, ठीक है ना, ऑपोजिट साइड और ऑपोजिट पोल की ओर, ठीक है ना, एंड की ओर, लाइन के एंड की ओर, ठीक है ना। यहाँ बी ऑप्शन में भी ऐसा ही है, ऑपोजिट साइड है और लाइन के दोनों एंड की तरफ है। सी में भी ऐसा है, डी में ऐसा नहीं है, एक ही साइड की ओर है, तो ऑप्शन जो डी है वो सही आंसर है। वीडियो देखने के लिए थैंक यू। अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए, और अगर आपने इससे पहले की वीडियोस नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है। रीजनिंग, मैथ और जीके या फिर रेलवे के प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम जो हो चुके हैं वो सोल्ड पेपर मैथ और रीजनिंग के, अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में उनकी वीडियोस का भी लिंक दिया हुआ है, आप चेक कर सकते हो। तो चलिए, थैंक यू।